हेलो फ्रेंड्स, एक बार पुनः आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी 26 पे। और आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग देखने का प्रयास करेंगे हिंदी की कुछ महत्वपूर्ण लोकोक्तियाँ तथा उनका क्या अर्थ होता है, उनको समझने का प्रयास करेंगे। चूँकि आपको पता है कि आपके सिलेबस में इसको मेंशन किया गया है। आप अगर हिंदी विषय के, चूँकि आपका मेजर हो, आपका अगर मेजर पेपर हो या माइनर हो या फिर किसी भी तरह का MIL हो जिसको मिल बोलते हैं, तो आपका अगर वो पेपर है तो आपके पेपर में ये मेंशन है कि आपको मुहावरे और लोकोक्तियाँ पढ़नी है। तो कहावतें जिसको बोलते हैं, हिंदी में कहावतें भी इनको बोलते हैं कि लोकोक्तियों को कहावत भी बोलते हैं। तो कुछ कहावतें हैं, उनका अर्थ क्या होता है उनको देख लीजिए। चूँकि आपको पता है कि 10 नंबर का ऑब्जेक्टिव आपका होने वाला है, तो 10 नंबर के ऑब्जेक्टिव में ये प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि आपकी कुछ लोकोक्तियों के बारे में बताइए, कुछ कहावतों के बारे में बताइए। तो वो तभी होगा जब आप इसको अच्छे से या आसानी से पढ़ पाएंगे और समझ पाएंगे। तो चलिए उन्हीं चीज़ों को आज हम लोग पढ़ने और समझने का प्रयास करते हैं। हमारा एकमात्र उद्देश्य ये रहेगा कि आपके एग्जाम में जो भी प्रश्न आए उसको आप सही करके आए, तो बस उसी उद्देश्य से हम इसको पढ़ने का कार्य कर रहे हैं। तो चलिए, पहला है आपके पास, और फिर उसके अर्थ भी दिए गए हैं उसके साथ में, एक तरफ लोकोक्तियाँ हैं और एक तरफ अर्थ हैं। तो उन्हीं चीज़ों को आप समझते हुए इसको पढ़िए और समझिए। देखिए, पहला है अंधे में काना राजा। तो ये एक लोकोक्ति है, इसका अर्थ क्या होता है, अंधे में काना राजा। मान लीजिए कोई, आप भी जानते होंगे, आपके भी गांव में कुछ मूर्ख लोग रहते होंगे, होंगे भी, या आपके शहर में, जो कि अपनी ही बातों पे लगे रहते हैं। वो जो बोल दिए वही वही उनको सही लगता है और वो किसी और की बातों को मानते भी नहीं और सुनते भी नहीं। तो उसी में कहा जाता है अंधों में काना राजा, मतलब उसी मूर्ख लोगों में से एक आध लोग होगा जो अपने आप को सबसे ज़्यादा चतुर समझता होगा, यानी वही उसी के कहने पे लोग चलते होंगे। मान लीजिए आज देखिएगा चार पांच लोगों की एक टोली होगी, उसमें एक महत्वपूर्ण व्यक्ति बन जाता है यानी हेड, और उसी के कहने पे अन्य लोग भी चलते हैं। तो उसी तरह का जो मूर्ख व्यक्ति होते हैं ना, उसी में एक या कुछ लोग चतुर लोग, तो उसी को बोला जाता है अंधों में काना राजा, यानी अंधों की टोली में एगो राजा है। तो ऐसे आप इसको याद रखिएगा। फिर देखिए दूसरा है अंधेर नगरी चौपट राजा, यानी अन्याय का बोलबाला। यानी कि देखिए राजा भी अच्छा नहीं है और वहाँ के रहने वाले लोग भी अच्छे नहीं हैं, यानी लोग का मतलब है वहाँ की उसकी प्रशासन भी अच्छी नहीं है। तो इसीलिए इसको बोलते हैं अंधेर नगरी और चौपट राजा, यानी राजा भी ख़त्म और नगरी तो है ही है, यानी शहर जो है या उसका जो साम्राज्य है वह भी ख़त्म। तो ये ध्यान में रखिएगा। उसके बाद तीसरा प्रश्न, मतलब तीसरा है लोकोक्ति आपके सामने कि अकेला चना भाड़ ना फोड़े, यानी कि एक व्यक्ति अकेले, आप मानिएगा आप कहीं भी जाइएगा आपकी नौकरी हो जाएगी, तो आप किसी भी डिपार्टमेंट में रहिएगा और उस डिपार्टमेंट के लोग अगर अच्छे नहीं हैं, यानी अच्छे से कार्य अपना नहीं कर रहे हैं, तो आप कितना भी ईमानदार रहिए आप कुछ भी नहीं कर पाइएगा। तो इसीलिए बोला जाता है अकेला चना भाड़ ना फोड़े फोड़ता, यानी अकेला व्यक्ति कुछ भी नहीं कर सकता।
तो ये ध्यान में रखिए। उसके बाद है अंत भला तो सब भला। चौथा है अंत भला तो सब भला, यानी आपका जो अंत होता है, यानी कि जो परिणाम अगर अच्छा आपका हो गया तो सब कुछ अच्छा है। यानी मान लीजिए कि आपने एग्ज़ाम दिया और मान लीजिए कोई खुदा न खास्ता आपका एक पेपर कोई गलत यानी ख़राब चला गया, तो इसका मतलब ये हुआ ना कि जब ख़राब चला जाएगा तो आपका छः महीने का जो मेहनत है वो तो ख़राब हो जाएगा। लेकिन ख़राब जाने के बावजूद आपने इतने अच्छे से उसको लिखा है, आपको लग रहा है भले वो ख़राब गया है, लेकिन आपका प्रयास इतना बढ़िया रहा कि आपने जो लिखा है वो एग्जामिनर को बढ़िया लगा। तो इससे क्या होता है कि अंत भला तो सब भला, मतलब कि उससे आपका जो परिणाम आएगा वो बढ़िया आ गया। आपने ख़राब तरीके से भी बट आपको कुछ अच्छा नंबर मिल गया, तो इसी को बोला जाता है अंत भला तो सब भला, यानी परिणाम अच्छा हो गया तो सब अच्छा है। उसके बाद देखिए अपने हाथ जगन्नाथ, यानी अपना हाथ जगन्नाथ, यानी स्वयं का काम स्वयं करिए, जो कि अच्छा भी होता है। तो इसका अर्थ यही होता है स्वयं का कार्य स्वयं करें जो अच्छा होता है, यानी अपना हाथ जगन्नाथ। आपसे कोई बोलेगा अपना हाथ जगन्नाथ, तो उसका अर्थ आप समझ जाइएगा कि स्वयं का कार्य स्वयं ही करना चाहिए। उसके बाद है आगे नाथ ना पीछे पगहा, यानी ऐसा व्यक्ति जिसके ना तो आगे कोई गार्जियन है ना कोई उसको रोकने वाला है। यानी मान लीजिए कोई व्यक्ति गलत कार्य कर रहा है, उसके परिवार के लोग भी उसको मतलब मतलब ना तो रोकने का काम करते हैं और ना ही कुछ बोलने का कार्य करते हैं, तो ऐसे व्यक्ति को बोला जाता है आगे नाथ ना पीछे पगहा, यानी बिल्कुल स्वतंत्र, जो कि अपने मन से कार्य करता है। उसके बाद देखिए आगे जाए घुटने टूटे, पीछे देखे तो आँख फूटे, यानी कि एक कहावत है कि आगे जाए तो घुटने टूटे और पीछे जाए तो आँख फूटे। यानी कहने का मतलब देखिए दोनों में ही वेदनाओं का बात है। यानी मान लीजिए कि आप आगे जाइएगा तो आपके घुटने में ही चोट लगने वाला है, टूटने वाला है, और पीछे जाएंगे तो आपका आँख ही फूटने वाला है, यानी दोनों ही कष्ट का ही कारण है। तो इसका अर्थ होता है जिधर जाएं उधर ही मुसीबत, यानी जहाँ भी जाइए आपको मुसीबत अगर नज़र आए तो उसको बोला जाता है आगे जाएं तो घुटने टूटे, पीछे देखे तो आँख फूटे। ये कहावत में इसको इसी तरह बोला जाता है। उसके बाद देखिए आसमान से गिरा खजूर में अटका, यानी कि आसमान से गिरा खजूर में अटका, तो इसका अर्थ होता है एक विपत्ति के बाद दूसरे विपत्ति का आ जाना, यानी एक विपत्ति ख़त्म क्या हुआ दूसरी विपत्ति आ गई। यानी मान लीजिए कि कोई खजूर के पेड़ पे गिरे तो उसको चोट तो लगेगा ही, इसके अलावा जानते ही कि खजूर के पेड़ में इतनी कांटा कांटे होती है कि वो आपके शरीर में भी चुभेगा। यानी मान लीजिए आसमान इतनी ऊंचाई से आप गिर रहे हैं और फिर कहीं जाके अटक रहे हैं, तो वह भी आपके लिए हानिकारक ही है। तो इसी को बोला जाता है आसमान से गिरे और खजूर टूटे। उसके बाद जाइए आ जाइए नौवें नंबर पे आस्तीन का सांप होना। आस्तीन का सांप होना कि मतलब मान लीजिए आपके कोई दोस्त होंगे और वो आप ही से गद्दारी करें, यानी आप ही का सपोर्ट ना करके किसी आपका मतलब आंतरिक रूप से वो आपके विरोधी हों और आपके सामने आपको दिखाएं कि आपका ही हम सपोर्टर हैं, तो ऐसे व्यक्ति को बोला जाता है आस्तीन का सांप होना, यानी कि आपका वह एकदम विरोधी होना, यानी आपका विरोध करने वाला, विश्वासघाती व्यक्ति, इसी को बोला जाता है विश्वासघाती व्यक्ति, जो कि आपका विश्वास भी प्राप्त कर लिया और आपके साथ घातक कार्य भी किया। उसके बाद देखिए दसवां नंबर, आँख फूटी फिर पिर गई। आँख फूटी पिर गई यानी समूल किसी चीज़ का नष्ट हो जाना, यानी आँख फूटी पिर गई का अर्थ होता है समूल, यानी कि संपूर्ण रूप से कोई भी चीज़ खत्म हो गया तो उसको बोलते हैं आँख फूटी पिर गई। ग्यारहवें नंबर में देखिए, आम के आम गुठली के दाम, यानी कि दोहरा फ़ायदा, यानी मान लीजिए आपने आम को तो बेचा ही, उसके साथ साथ गुठली को भी बेच दिया, तो आप ही को न, बेचने वाले को ही न लाभ हुआ, तो इसका मतलब होता है दोहरी फ़ायदा, दोहरा फ़ायदा। मान लीजिए आप, जैसे कि आप हमारे साथ अभी हिंदी एम आई एल और मेजर हिंदी की तैयारी कर रहे हैं, तो आप हिंदी की तैयारी कर रहे हैं और कंपटीशन में भी आप जानते हैं हिंदी जब पूछता है तो यही चीज़ें पूछती है, वहाँ भी पूछी जाती है, जैसे मुहावरे हैं, लोकोक्तियाँ हैं, ये तमाम चीज़ों को, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, ये तमाम चीज़ें पूछी जाती है। और अगर आप भी तैयारी कर रहे हैं और उसी में आप इन तमाम चीज़ों को पढ़ लेंगे तो आपके लिए दोहरा फ़ायदा हो गया ना कि आपने तैयारी ग्रेजुएशन का भी कर लिया और इसके साथ साथ कंपटीशन का भी हो गया। तो इसी को बोला जाता है आम के आम दो और गुठली के दाम, तो इसका मतलब होता है दोहरा फ़ायदा। उसके बाद देखिए, आम खाने से काम पड़े गिनने से क्या काम, यानी कि देखिए अगर आपको कोई आम खाने दे और आप उसको खाते हैं और आपको उससे आनंद आता है तो वो ज़रूरी है ना कि आपका पेट भर जाए, आपको आनंद भी आ जाए। आप अगर मतलब आम खा रहे हैं और गुठली भी गिन रहे हैं तो वो तो लाभ की चीज़ नहीं है, यानी सीधा मतलब है इसका आम खाने से काम, आम गिनने की कोई आवश्यकता नहीं। इसका मतलब ये होता है अपने मतलब की बात करो, यानी आपको भूख लगा था, आप आम खाए, आपका पेट भर गया, बात ख़त्म है। अब उसके गुठली को गिनने का क्या आवश्यकता है आपको। उसके बाद है देखिए, आदमी का दवा आदमी है, यानी कि देखिए जब आपको ज़रूरत पड़ेगा तो आपको मनुष्य ही मदद कर सकता है, अन्य कोई नहीं करेगा, तो इसीलिए मनुष्य ही मनुष्य की सहायता करता है, इसका अर्थ होता है। उसके बाद देखिए, आसमान पर थूक मुंह पर आता है, यानी अगर बड़े चीज़ों पर आप थूकिएगा तो ये आपके लिए ही निंदा का कार्य है, यानी बड़े लोगों की निंदा अगर आप करते हैं तो आपकी ही बदनामी होगी। इसका अर्थ ये होता है कि आसमान पे थूकना चाहिएगा तो आप क्या सोच रहे हैं कि आप अगर उस पर थूकना भी चाहिए खड़ा होके तो आप ही के मुंह पे आके गिरेगा, तो वह एक तरह से बड़े लोगों की निंदा करेंगे तो आप ही की बदनामी होगी। उसके बाद देखिए है, उसके बाद देखिए इस हाथ से दो उस हाथ से लो, यानी इसका मतलब ये हुआ ना कि मान लीजिए अभी आप मेहनत कर रहे हैं, अभी आप तैयारी कर रहे होंगे, हमारे वीडियो को देख रहे होंगे, आप उसको पढ़ेंगे लिखेंगे, उसको याद कीजिएगा, तो आपके लिए ये लाभदायक ये है ना कि आप जब एग्ज़ाम दीजिएगा तो इसका लाभ होगा, आपको अच्छा नंबर मिलेगा। तो यानी कोई भी काम कीजिए तो उसका लाभ ज़रूर मिलता है, यानी उसका फल ज़रूर मिलता है। तो इसका अर्थ होता है इस हाथ से दो उस हाथ से लो, यानी कि इस हाथ से आप अभी मेहनत कीजिए, बाद में आपको इसका फल मिलेगा। तो इसका अर्थ इसी तरह आप समझिएगा। उसके बाद इसके पेट में दाढ़ी है, यानी उम्र कम लेकिन बुद्धि अधिक। यानी कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं, आपने देखा होगा कि उसकी उम्र बहुत कम होती है बट उसको जानकारी बहुत ज़्यादा होती है, उसी को बोला जाता है कि इसके पेट में दाढ़ी है, यानी उम्र से ज़्यादा यह परिपक्व है, ये ध्यान में रखेंगे। उसके बाद इधर ना उधर यह बाल बला किधर, यानी अचानक से विपत्ति आ जाना, उसी को बोला जाता है इधर ना उधर यह बला किधर, यानी अचानक से विपत्ति आना, इसका अर्थ होता है। उसके बाद आ जाइए कुछ अन्य लोकोक्तियों को देख लें। इधर कुआं उधर खाई, यानी हर हाल में मुसीबत। मतलब मान लीजिए कि आपको आगे जाना है तो उधर भी कुआं है, और पीछे लौटना है तो उधर भी खाई है, यानी कहीं भी आपको बचने का रास्ता नहीं है, जहाँ है वहीं पे आपको रहना होगा। तो इसी को बोला जाता है मुसीबत, हर हाल में मुसीबत आना। ऊँट के मुंह में जीरा, ऊँट के मुंह में जीरा, यानी कि आप मान लीजिए आपको खाना खाना, कोई भी व्यक्ति खाना 200 ग्राम खाता है तब उसका पेट भरता है, लेकिन उसको आप 50 ग्राम दीजिएगा तो उसका पेट भरेगा क्या, यानी अत्यंत कम, अत्यंत कमी, उसी को बोला जाता है ऊँट के मुंह में जीरा। तो ये ध्यान में रखिएगा। एक तो करेला फिर नीम चढ़ा, यानी दोहरा कटुत्व, कटुत्व मतलब कड़वा जिसको बोलते हैं, तो दोहरा कड़वा को बोलते हैं एक तो करेला दूसरा नीम चढ़ा, ठीक है। उसके बाद देखिए ओढ़नी बदलना, ओढ़नी बदलना का अर्थ होता है पक्की सहेलियां बनाना, यानी कि लड़कियां जो अपनी दोस्ती करती हैं किसी भी लड़की से, अन्य लड़की से, तो वो देखिएगा अगर उसकी अच्छी दोस्ती हो जाए तो वो अपनी ओढ़नी भी, यानी जो दुपट्टे पे वो दुपट्टे के रूप में यूज करती हैं तो वह बदल सकती हैं। तो इसी को बोला जाता है कि वह बदल लेती हैं अपनी सहेली से, तो उसको बोला बोला जाता है कि पक्की सहेलियां बनाना, यानी उससे दोस्ती करना। उसके बाद देखिए ओखली में सर दिया तो मूसलों से क्या डरना, यानी कि मूसल जिस वही होता है ओखली में कूटने वाला। तो जब मान लीजिए कि आप कोई कार्य को प्रारंभ कर दिए तो फिर आपको परिणाम से क्या डरना चाहिए, कोई नहीं, जो होगा होगा, देखा जाएगा। तो वही है, कठिनाई से फिर कोई डर नहीं रखना चाहिए। तो इसका अर्थ यही होता है, ध्यान में रखिएगा। एक मुंह दो बात, यानी कोई व्यक्ति होगा जो आपके सामने आपकी बड़ाई करेगा लेकिन आप जब नहीं रहिएगा तो आपकी बुराई करेगा। तो ऐसे व्यक्ति को क्या बोला जाता है, एक मुंह दो बात, अपनी बात से पलट जाना, यानी आपके सामने वह बड़ाई किया, आपके ही फिर अब्सेंट में आपका बुराई भी कर रहा है, तो ऐसे व्यक्ति को बोलता है एक मुंह दो बात, ये ध्यान रखिएगा। एक टकसाल के ढले हैं, यानी सब एक जैसे हैं। एक टकसाल मतलब टकसाल वही होता है ना जहाँ पे सिक्के को ढाला जाता है बच्चों, तो सिक्के जहाँ ढाला जाता है उसको टकसाल बोलते हैं, और वहाँ से कोई ढल के निकलेगा तो एक ही जैसा, यानी एक रुपये का सिक्का ढला तो एक ही जैसा होगा ना, सब एक ही तरह दिखने में लगता है, तो एक जैसे ढले। उसके बाद देखिए एक आँख से एक आँख से रोवे एक आँख से हंसे, यानी कि दिखावटी हंसी या रोना इसको बोला जाता है।
आप देखिएगा आपके घर पे अगर विपत्ति किसी तरह का होगा तो आप देखिए आपके विरोधी जो हैं, आप अगर रो रहे होंगे तो आप ही के साथ वो रोने लगेंगे, लेकिन आपके पीछे जाके वो मज़े भी ले रहे होंगे। तो ऐसे ही लोगों को बोलते हैं दिखावटी रोना करने वाले लोग, जिसको क्रोकोडाइल्स टीयर बोलते हैं इंग्लिश में। नहीं, मतलब ऐसे व्यक्ति जो कि मतलब दिखावटी रोना करते हैं और फिर वो आपके विरोध में भी कार्य करते हैं, तो ये ध्यान में रखेंगे आप। तो चलिए आज के वीडियो में 25 लगभग ये था लोकोक्तियाँ यानी महत्वपूर्ण, उनको हमने देख लिया। और इसी तरह से आपको याद करना है, चूँकि आपके ऑब्जेक्टिव में रहेगा कि इसका अर्थ क्या होता है, तो उसके उत्तर को आपको चुनना होगा आपको चार ऑप्शन में, तो ऐसे रह सकते हैं प्रश्न, इसीलिए चूँकि आपके सिलेबस में है तो हमने इसको करा दिया है। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।